A very good afternoon to all of you. Migraine, which is a vascular headache, जो ब्लड वेसल्स के एनलार्ज होने की वजह से होता है, ये तो इसका सबसे बड़ा कॉज। लेकिन कई बार लोग नॉर्मल हेडेक को भी migraine समझने लगते हैं, उन्हें लगता है कि migraine की समस्या हमें हो गई है, इसलिए वो जल्दी जल्दी डॉक्टर्स के पास भागते हैं। लेकिन क्या एक्चुअल सिम्टम्स हो सकते हैं migraine के और कैसे आपको एक्यूप्रेशर में इससे निजात मिल सकता है, इसके बारे में बात करेंगे अपने acupressure expert doctor Ajay Mishra के साथ। Doctor Ajay, welcome to the show.
Thank you. नमस्कार दर्शकों।
जैसे कि मैंने कहा कि हर नॉर्मल हेडेक migraine नहीं होता है डॉक्टर अजय, सबसे पहले तो यही जानना चाहूंगी कि क्या कॉजेज हो सकते हैं migraine के।
जी, जैसे आपने बताया कि ब्लड वेसल्स का एनलार्ज हो जाना, उससे डायलेट हो जाना, इससे होता है।
हम्म। जी।
होता क्या है कि ब्लड सप्लाई बाधित हो जाती है।
हम्म।
तो अगर आपके हेड रीजन को ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं मिल रही है तो आपको हेडेक तो होगा।
हम्म। जी।
तो नॉर्मल हेडेक या migraine में डिफरेंस ये है कि आधे सर में दर्द होता है migraine में, और ये ऐसा सर दर्द है जो शायद मेडिसिन से बहुत कम ही जाता है और वॉमिटिंग होने के बाद ही लोगों को आराम मिलता है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। ओके, आधे सर में दर्द होता है और इसके जो सिम्टम है वो चक्कर आना, वॉमिट आना, थकान महसूस करना और सर में दर्द होना, वो भी आधे।
जी,
ये तो हो गए इसके सिम्टम्स। अभी हम बात करेंगे, एक कॉलर हमारे साथ है। हेलो, नीतू बात करेंगी हमसे। जी Neetu, a very good afternoon, क्या पूछेंगी?
Hello, good afternoon.
Very good afternoon Neetu, बताइए।
फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपसे कहना चाहती हूँ, आप बहुत, पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप बहुत स्वीट हो।
ओह, thank you so मच।
और सेकेंडली मैं डॉक्टर को बहुत बहुत thanks करना चाहती हूँ कि वो इतने लोगों की हेल्प कर रहे हैं।
Thank you.
चलिए बताइए क्या पूछेंगी?
uh, मुझे ये पूछना है कि मुझे बहुत जल्दी गुस्सा आता है और uh, कोई ऐसा प्रेशर पॉइंट है कि वो गुस्से पे कंट्रोल कर सकूं और उससे ना मुझे बहुत फ्रस्ट्रेशन हो जाती है और सर में बहुत दर्द रहता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, गुस्से पे जरूर कंट्रोल कर पाएंगी। और कुछ पूछना चाहती हैं? ओके, गुस्सा बहुत जल्दी आता है इन्हें, तो कौन से प्रेशर पॉइंट्स हो सकते हैं? साथ साथ इन्हें सर में दर्द भी होता है। मुझे लगता है कहीं ना कहीं दोनों चीजें इंटर रिलेटेड हैं, क्योंकि जब हमें गुस्सा आता है तो हमारे जो सर की नसें हैं वो फटने लगती हैं, तो दर्द होने लगता है सर में। क्या कर सकती हैं इसके लिए?
बहुत ही सिंपल है कि आप लाइट ब्लू कलर का स्केच पेन ले लें और लेफ्ट हैंड के स्मॉल फिंगर के नेल के बॉर्डर पे एक स्पॉट है, ये सिर्फ एक स्पॉट, इस पर अगर आप लाइट ब्लू कलर यहाँ पर लगा करके रखें, किसी को भी कितना भी गुस्सा आता हो तो आप देखेंगे कि आपका मन बहुत शांत रहेगा और क्रोध नहीं आएगा।
हम्म। हम्म। चलिए आज मैं भी एक घर जाकर पॉइंट लगाऊंगी, क्योंकि मुझे भी गुस्सा बहुत आता है।
बिल्कुल।
और जो इनके सर में दर्द होता है उसके लिए क्या कर सकती हैं?
सर दर्द के लिए जो नॉर्मल हेडेक है उसके लिए आप लेफ्ट हैंड पे ही ट्रीटमेंट देंगे। मिडल फिंगर और रिंग फिंगर पे आप दो पिंक डॉट लगाइए तो इससे एंगर, इरिटेशन, हेडेक और एंग्जाइटी ऐसी सारी चीज़ें आप इससे बैलेंस कर सकते हैं, सिर्फ इन दोनों वो ऊपर वाले जॉइंट पर ये दो पिंक डॉट लगा करके बस।
हम्म। हम्म। ओके, अभी हमसे वंदित बात करेंगे। जी वंदित।
हेलो जी good good afternoon.
हेलो, Good afternoon Vandit, बताइए।
कि मेरी मम्मी के सिर में लेफ्ट साइड में दर्द रहता है कि करंट जैसा दर्द होता है जैसे बीच में हुआ फिर बंद हो जाता है बीच में हुआ फिर बंद हो जाता है ऐसा दर्द रहता है।
हम्म। जी। आपने डायग्नोज कराया?
जी नहीं।
ओके, अभी इन्होंने डायग्नोज नहीं कराया, लेकिन कहीं ना कहीं migraine के सिम्टम्स हो सकते हैं, तो क्या कर सकती हैं इसके लिए?
इस सामने पे माथे पे दर्द होना है, सामने के हिस्से में सर में दर्द होना, अगर सिर्फ इतनी सी बात है तो उसके लिए आप जैसा कि अभी दो दो डॉट ये मिडल फिंगर और रिंग फिंगर पे आपको दो पिंक डॉट बताया, वो आप लगा सकते हैं रेगुलर।
हम्म। हम्म।
इसके साथ आप ऑल्टरनेट डे, जैसे एक दिन ये लगा करके और दूसरे दिन आप इस पर लाइट ब्लू कलर से पूरे जॉइंट को ही कवर कर दीजिए, बस आप इसको करते रहेंगे और ये हेडेक चला जाएगा।
जी। Migraine की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए डॉक्टर अजय, तो कौन से प्रेशर पॉइंट्स हो सकते हैं migraine के लिए?
हाँ, Migraine के लिए बहुत ही स्पेसिफिक पॉइंट है और वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है।
हम्म। जी, कौन से पॉइंट्स है उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले राजश्री हैं हमारे साथ।
जी।
जी राजश्री।
हेलो।
हेलो।
मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मेरे ये लड़के को परीक्षा के टाइम याद रख मतलब जो पढ़ा हुआ याद आने के लिए परीक्षा के टाइम कौन सा पॉइंट लगाना चाहिए? और मेरा ये जो लड़की का उसका मतलब एज के हिसाब से ट्वेंटी इयर्स की है लेकिन उसकी बॉडी में शोल्डर का हिस्सा बहुत मतलब हेवी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो हाथ के हिसाब से होना चाहिए वो नहीं शोल्डर पतला करना चाहती है और उसका गाल थोड़ा बड़ा मतलब गाल बड़ा होना चाहिए और शोल्डर पतला होना चाहिए।
ओके। हम्म। गाल बड़ा होना चाहिए, शोल्डर पतला होना चाहिए, क्या बात है। तो क्या कर सकती है इनकी बेटी और इनके बेटे परीक्षा के समय, इन्होंने कहा एग्जाम टाइम पे कौन से प्रेशर पॉइंट्स लगा सकते हैं जिससे कि जो भी उन्होंने पढ़ा है उन्हें याद रहे?
एग्जामिनेशन टाइम में रिकॉल करने के लिए मेमोरी आप अपने अंगूठे पर उंगलियों की तरफ ये रेड डॉट लगा लें, तो जो कुछ भी आपने पढ़ा हुआ है वो आप मेमोरी को रिकॉल कर सकते हैं।
हम्म।
या कभी भी किसी को कोई छोटी-छोटी बात भी भूल जाती है तो यहाँ पर प्रेशर दे करके या रेड कलर लगा करके उस मेमोरी को आप रिकॉल कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी, और इनकी बेटी जो है उनके शोल्डर्स हैवी हैं और गाल पतले हैं, तो क्या कर सकती हैं इन दोनों चीजों के लिए?
देखिए, आप अपने बेटी के रिंग फिंगर में, दोनों हाथ के रिंग फिंगर में ये जो सेंट्रल लाइन है और उसके साथ दो लाइन और उसके दोनों साइड में आप डार्क ब्लू कलर से कलर कर दीजिए, पूरी एक लाइन बना दीजिए इस तरीके से।
इसी पे प्रेशर भी दिया करें और ये दोनों रिंग फिंगर पे इस तरीके से अगर आप लगा करके रखते हैं तो आप पाएंगे कि धीरे धीरे जो भी एक्स्ट्रा फैट या एक्स्ट्रा वाटर रिटेंशन भी हो जाता है वो सब आपका निकल जाएगा और हाथ फिर से अपनी साइज में आ जाएगा।
हम्म हम्म। ओके, और चीक्स को हैवी करने के लिए क्या कर सकती हैं?
चीक्स को हैवी करने के लिए ब्लैक कलर ले लें और मिडल फिंगर में एक ब्लैक डॉट यहाँ पर लगा लें। तो ये जो ब्लैक डॉट है, ये पॉइंट है, ये जैसे पेड़ को आप पानी देते हैं, जड़ में पानी देते हैं और पानी ऊपर की तरफ पहुंच जाता है, ठीक उसी तरीके से जब ये पॉइंट लगाते हैं तो ऊपर की ओर अगर किसी का नरिशमेंट वीक है तो ऊपर के बॉडी में नरिशमेंट पहुंच जाता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि सही प्रेशर पॉइंट्स पे ही आप पॉइंट्स लगाएं। अभी हम सोनल से बात करेंगे जिन्होंने मुंबई से हमें कॉल किया है। जी सोनल।
हेलो मेरी सास को ना मैम हेलो हेलो कैसे हो?
जी बताइए। जी हम आपको सुन पा रहे हैं सोनल, क्या सवाल है?
मेरी सास को ना मैडम नेक मेरी सास को नेक में से सर में दर्द होता है ऊपर तक आता है।
हेलो। ओके, इनकी सासू माँ को नेक में से ऊपर को सर में दर्द जाता है, क्या कर सकती हैं?
सासू माँ के लिए आप लेफ्ट रिंग फिंगर पे ही ऊपर के जॉइंट पे लाइट ब्लू कलर से कलर कर दें या इसी जॉइंट को अच्छे से प्रेशर दिया करें रेगुलर।
हम्म
इस तरीके से प्रेशर ऐसा होना चाहिए कि आप एक बार दबाएं और छोड़ें, इस तरीके से पंपिंग प्रेशर इसको कहते हैं।
हम्म हम्म
तो ऐसा दिन में दो तीन बार एक एक मिनट के लिए अगर आप कर देंगे तो वो गर्दन से जो दर्द ऊपर चढ़ता है वो ठीक हो जाता है।
हम्म। ज्योत्सना अभी हमसे बात करेंगे। जी ज्योत्सना। हेलो, लगता है ज्योत्सना हमारे साथ नहीं है। निर्मला से बात करते हैं अभी। जी Nirmala.
Hello good afternoon ma'am.
Hello, a very good afternoon Nirmala.
Ma'am मेरे को ना ये क्वेश्चन पूछना है, मेरी मम्मी ने ना कुछ दिनों पहले ना दांत निकलवाया था, तो ना उनके ना क्या है, मैं जो भी कुछ खाती है ना तो उन्हें हर चीज़ में कड़कड़ाहट आती रहती है।
हम्म
कहती मेरे को जो भी कुछ खाती है उनको क्या है, मैं जो कड़कड़ाहट आती रहती है।
जी। हम्म हम्म। ओके, थोड़े दिन पहले उन्होंने दांत निकलवाया था तो जो भी कुछ खाती हैं तो चरचराहट आती है, ठीक से नहीं खा पाती हैं मुझे लगता है, तो क्या कर सकती हैं इसके लिए?
ऐसे में आप चारों अंगूठों पर, दो हाथ के और दो पैर के अंगूठे पे नेल बॉर्डर पर येलो कलर की स्केच पेन ले लें और इसके बॉर्डर पर पूरा इस तरीके से येलो कर लें। ऐसा आप चारों अंगूठों के नेल बॉर्डर पर करेंगे, आप देखेंगे कि आप फर्स्ट डे करेंगे, दो तीन दिन के अंदर ही इसका रिजल्ट आ जाएगा।
हम्म, migraine, अगर कोई migraine से सफर कर रहा है तो कौन सा प्रेशर पॉइंट्स हो सकता है इसके लिए डॉक्टर अजय?
Migraine के लिए आप राइट इंडेक्स फिंगर में एक रेड डॉट यहाँ लगा लें। इसके बाद लेफ्ट मिडल फिंगर में ब्लैक डॉट लगा लें यहाँ पर।
तो ये दो डॉट हो गया, एक रेड और एक ब्लैक।
हम्म।
फिर ब्लैक कलर से ही मिडल फिंगर में, दोनों हाथ के मिडल फिंगर में ये करेंगे, ये दो डॉट इस तरीके से।
हम्म।
तो अगर आप ये इस तरीके से ये दो और दो चार और छः छः पॉइंट अगर आप लगाते रहेंगे तो migraine ठीक हो जाता है।
जी। ओके, अभी एकता हमारे साथ बात करेंगी। जी एकता।
हेलो।
हेलो,
नमस्कार मैम।
नमस्कार, बताइए एकता।
मैम मेरी बेटी है ट्वेंटी इयर्स की तो उसके अक्सर जैसे वो कॉलेज से आती है एग्जर्शन हो जाती है सुबह से लेके इवनिंग तक की तो उसके हेडेक बहुत रहती है और खाने पीने में भी बहुत वो कर, <laughs> खाती पीती नहीं है ढंग से और डबल चिन के भी पॉइंट्स प्लीज़ मैम बतला दीजिए।
हम्म। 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 जी। हम्म। आपके दोनों सवालों के जवाब देंगे कि क्या हो सकता है आपकी बेटी की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, लेकिन उसके लिए आपको बस थोड़ा सा इंतजार करना होगा because call for care में वक्त हो गया एक छोटा सा ब्रेक लेने का, तो कहीं मत जाइए, देखते रहिए प्रज्ञा, जो आपको मिलाए बेहतर आपसे। As compare to men, women हमारे देश की ज़्यादा सफ़र करती हैं migraine की समस्या से। अकॉर्डिंग टू स्टडीज़ 25% women सफ़र कर रही हैं इस वक्त migraine की समस्या से। तो क्या हो सकता है इसका सॉल्यूशन, इसके बारे में तो हम बात कर चुके हैं कि कौन से प्रेशर पॉइंट्स हो सकते हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका ख्याल रखना पड़ सकता है। सबसे पहले तो स्ट्रेस को अपनी ज़िंदगी से दूर भगाइए। इसके भी काफ़ी सारे तरीके हैं, आप मेडिटेट कर सकती हैं, एफर्मेशंस का इस्तेमाल कर सकती हैं, साथ साथ अपनी ज़िंदगी में रेगुलर एक्सरसाइज कर सकती हैं, जिससे आप स्ट्रेस से काफ़ी हद तक दूर रहेंगी। और क्या कर सकती हैं इसके बारे में बात करेंगे अपने एक्सपर्ट के साथ, लेकिन उससे पहले ब्रेक में जाने से पहले एकता ने हमसे सवाल किया था, उनकी बेटी है ट्वेंटी इयर्स की, एक्सर्शन के कारण शाम को उनके सर में दर्द होने लगता है जब वो कॉलेज से लौट कर आती हैं, साथ साथ खाने पीने पर बिल्कुल ध्यान नहीं देती हैं और डबल चिन हो गई है उनकी, तो क्या कर सकती हैं इसके लिए?
बहुत ही आसान है। और एक तो लेफ्ट हैंड के मिडल फिंगर में ऊपर वाले जॉइंट पे यहाँ पे एक वॉयलेट कलर से वॉयलेट कलर लगा दें डॉट, और एक यहाँ पे ब्लू कलर लगा लें। तो ऐसा अगर रेगुलर करते हैं कि एक वॉयलेट और एक ब्लू डॉट लगा करके रखें, तो दिन में जब स्कूल जा रहे हैं या कॉलेज जा रहे हैं तभी इसको लगा करके रखें, तो जब आप लौट के आएंगे तो आप फ्रेश फील करेंगे।
हम्म। हम्म। ओके, और डबल चिन जो इनकी है उसके लिए क्या कर सकती हैं?
दूसरा, डबल चिन के लिए डार्क ब्लू कलर से आपको लेफ्ट थंब पे इस तरीके से डार्क ब्लू लाइन बनानी है बस।
हम्म।
ये रेगुलर कर लें, जिसको भी यहाँ पे थर्ड चिन निकल आती है तो वो इससे ठीक हो जाती है।
हम्म, हम्म। हम्म। अभी हमसे उदय बात करेंगे फोन लाइन पर। जी Uday.
Good afternoon ma'am.
A very good afternoon Uday, बताइए।
मैम मेरा तीन क्वेश्चन है। पहला तो ना जो सर ने वो पॉइंट बताए थे जुकाम का और सांस उखड़ने का, वो रिपीट कर दीजिए।
जी।
और दिल घबराने का जो पॉइंट था वो भी रिपीट कर दीजिए। और मैं मेरे फोरहेड पे बहुत दाने हो रहे हैं, उसको भी बता दीजिए।
फोरहेड पर दाने हो रहे हैं आपके?
ओके।
ओके, एक तो सांस उखड़ने के पॉइंट्स जानना चाहते हैं, जुकाम के पॉइंट्स दोबारा जानना चाहते हैं, क्या कर सकते हैं?
दोनों ही एक साथ बता देते हैं आपको, और इससे चेहरे पे जो दाने हो रहे हैं वो भी ठीक हो जाएंगे।
हम्म।
आप लेफ़्ट हैंड के इंडेक्स फिंगर में एक यहाँ सेंटर पर, एक कॉर्नर पर इस तरीके से दो रेड डॉट लगा लें। इसके साथ फिर ब्लैक कलर ले लें और राइट हैंड में मिडल फिंगर में इस तरीके से दो ब्लैक डॉट लगा लें। तो दो रेड और दो ब्लैक डॉट इस तरीके से अगर आप यूज़ करते रहते हैं, इसको सिर्फ दो से चार घंटे के लिए दिन में आप लगा करके रखिए और आप पाएंगे कि पहले दिन से ही आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा।
हम्म। अभी हमारे साथ संगीता बात करेंगी। हेलो जी संगीता, बताइए क्या पूछेंगी आप?
एक्चुअली मैम मेरी एज फोर्टी फोर है और मेरे यूट्रस काफ़ी हैवी है और उसमें फाइब्रॉइड्स भी हैं तो ब्लीडिंग ज़्यादा होती है।
हम्म। ओके। यूट्रस में फाइब्रॉइड्स हैं, क्या कर सकती हैं?
यूट्रस के फाइब्रॉइड के लिए आप थोड़ा गौर से देख लीजिए इन पॉइंट्स को। राइट थंब पे आपको ट्रीटमेंट देना है और एक, दो, तीन और चार, चार आप इस तरीके से लाइट ब्लू कलर के डॉट बना लीजिए। उसके बाद येलो कलर ले लीजिए और येलो कलर से इस साइड में फिर वही चार येलो डॉट बना लीजिए। तो चार लाइट ब्लू और चार येलो। इसके बाद पीछे की तरफ ऑरेंज कलर से चार चार ऑरेंज डॉट दोनों साइड में यहाँ पे लगाने हैं। इसको मैं ऐसे करके दिखा देता हूँ, इस तरीके से। तो ये अगर आप इसको लगा करके रखते हैं तो सामने की तरफ इधर लाइट ब्लू और येलो और पीछे ये ऑरेंज, ये रेगुलर आप करेंगे। इसका रिजल्ट आपको देखने के लिए हर तीन महीने पे एक बार अल्ट्रासाउंड करा करके चेक कर लेंगे तो आप पाएंगे कि काफ़ी रिड्यूस्ड रहेगा।
हम्म। जी। हम्म, काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं, तो I believe कि काफ़ी ख्याल रखना पड़ेगा इन पॉइंट्स को अप्लाई करते वक्त कि सही प्रेशर पॉइंट्स पे ये पॉइंट्स लगाए जाएं।
जी,
साथ ही साथ ब्लीडिंग भी इन्हें बहुत होती है, इन्होंने कहा, तो क्या कर सकती हैं उसके लिए?
वो इसी से ठीक हो जाएगी वो,
वो भी इसी से ठीक हो जाएगी, लेकिन पेशेंस के साथ साथ हर थ्री मंथ्स में आपको अल्ट्रासाउंड कराकर देखना होगा कि कितना फ़र्क आया आपकी ब्लीडिंग में और साथ साथ आपकी यूट्रस में फाइब्रॉइड्स जो हैं उसके लिए।
बिल्कुल
अभी बात करते हैं पी के मिश्रा के साथ। जी पी के मिश्रा जी, हेलो हेलो जी मिश्रा जी बताइए क्या पूछेंगे?
हाँ हेलो। हेलो। हेलो।
जी मिश्रा जी हम आपको सुन पा रहे हैं, क्या पूछेंगे आप?
हाँ मुझे लेफ्ट लेफ्ट में वो migraine पेन होता है।
हम्म सर के लेफ्ट साइड में migraine पेन होता है इन्हें, तो क्या कर सकते हैं?
सेम पॉइंट्स होंगे जैसे पहले मैंने बताया था वो, क्योंकि फीमेल को ज़्यादा होता है इसलिए राइट साइड में इंडेक्स फिंगर में है।
हम्म। हम्म हम्म।
अगर मेल को है तो आप लेफ्ट इंडेक्स फिंगर में एक रेड डॉट यहाँ लगा लें और फिर ब्लैक कलर ले लें। राइट हैंड के मिडल फिंगर में ये जॉइंट से ठीक ऊपर यहाँ पे एक ब्लैक डॉट लगा लें और उसके बाद दो ब्लैक डॉट इस तरीके से दोनों मिडल फिंगर पे, ये इंडेक्स फिंगर के साइड ये लगेगा, दो ब्लैक डॉट।
हम्म।
तो सिर्फ इतने डॉट्स अगर आप लगा करके रखते हैं तो अगर आपको जैसे अभी पेन हो रहा हो आप लगाएंगे तो आप देखेंगे कि तुरंत जादू के तरीके से पेन गायब हो जाता है।
हम्म। ओके, इंस्टेंट पेन रिलीफ का काम करता है, which is very nice I believe.
जी।
ये छोटे से जो चार पॉइंट्स हैं काफ़ी हद तक पेन को, पेन में आपको रिलैक्सेशन देते हैं। अभी हम बात करेंगे अनु के साथ। जी अनु, लगता है अनु हमारे साथ नहीं है। अभी एक और कॉलर हमारे साथ है। हेलो, श्वेता है हमारे साथ। जी श्वेता।
हेलो, हाँ जी, मेरा एच बी जो है नाइन टू टेन रहता है मैम।
हम्म, ओके,
और मेरा जो है वो ब्रेस्ट हैवी होती जा रही है दिन दिन।
ओके। हीमोग्लोबिन का लेवल नाइन टू टेन ग्राम्स रहता है और ब्रेस्ट हैवी होती जा रही है इनकी, तो क्या कर सकते हैं to control the breast?
Breast अगर हैवी हो रहा है तो डार्क ब्लू कलर ले लें और लेफ्ट रिंग फिंगर में यहाँ पे लगा लें। इसके बाद रेड कलर से साइड्स में यहाँ पर दो रेड डॉट लगा लें। फिर यहाँ पे एक येलो डॉट ऊपर सेंटर में और इसके साइड्स में दो ऑरेंज डॉट। इसको ध्यान से देख लें, लाइट ब्लू, रेड और बीच में यहाँ येलो और दो ऑरेंज। ऐसा अगर आप दोनों रिंग फिंगर पे अपने लगाएंगे तो ब्रेस्ट अगर बहुत हैवी हो गया है तो वो ठीक साइज में आ जाएगा।
डॉक्टर अजय, अभी वक्त हो गया एक छोटा सा ब्रेक लेने का। ब्रेक के बाद migraine के बारे में और बातचीत करेंगे और आपको बताएंगे कि आप क्या कर सकते हैं, मतलब और कौन सी बातों का ख्याल रख सकते हैं अपनी डेली रूटीन लाइफ में। सो कहीं मत जाइए, देखते रहिए प्रज्ञा, जो आपको मिलाए बेहतर आपसे। आजकल लोगों का लाइफस्टाइल इतना अनहेल्दी होता जा रहा है ड्यू टू वर्क प्रेशर कि उनके लाइफस्टाइल में कहीं ना कहीं ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, उनकी लाइफ में ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं कि उनके सर में कॉन्टीन्यूसली दर्द रहने लगता है, चक्कर आने लगते हैं, वॉमिट जैसी फीलिंग होती है, थकान जल्दी महसूस होती है और साथ-साथ migraine के काफ़ी हद तक वो शिकार हो जाते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह है कि हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपने मील्स को प्रॉपर, अ, फिक्स नहीं करते हैं, हम अपने मील्स स्किप करते हैं जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम होती है। साथ-साथ हम नींद पूरी नहीं लेते हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके साथ-साथ कैफीन का इंटेक, अल्कोहल का इंटेक, स्मोकिंग लोगों की ज़िंदगी में इतनी बढ़ती जा रही है कि शेड्यूल बिगड़ता जा रहा है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी डेली रूटीन लाइफ के शेड्यूल को फिक्स करें, प्रॉपर टाइम की नींद लें, यानी सात से आठ घंटे की नींद लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो कि हम सबको लेनी चाहिए। अपने मील्स को कभी स्किप ना करें, कैफीन इंटेक लिमिटेड रखें, यानी चाय कॉफ़ी लिमिटेड पिएं, साथ-साथ पानी का इंटेक ज़्यादा से ज़्यादा लें जिससे आपकी बॉडी डिटॉक्सिफाई होती रहे और जितनी भी बीमारियां हैं शरीर से वो निकल जाती हैं खुद ब खुद। तो क्या कहेंगे डॉक्टर अजय इसके बारे में आप?
बिल्कुल, कम से कम तीन लीटर पानी तो हर व्यक्ति को रोज़ पीना चाहिए।
जी। हम्म।
और migraine को चेक करने के लिए जैसे महिलाओं में ज़्यादा होता है तो अगर आप किसी भी फीमेल को देखें कि उनके जबान पर साइड्स में काले निशान या पर्पल निशान बन रहे हैं तो आप समझ जाइए कि कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम आने वाली है।
हम्म। हम्म। जी। ओके, अभी कुछ एक एसएमएस लेना चाहूँगी अपने शो पर। सबसे पहला एसएमएस है विभा त्यागी का गाजियाबाद से। ये जानना चाहती हैं कि इनको एक्जिमा है दोनों लेग्स पे, क्या कर सकती हैं इसके लिए?
अगर एक्जिमा है लेग्स पर तो देखिए जिसको भी एक्जिमा हो जाए तो अपने खाने में नमक तो एकदम आधे से भी कम कर देना चाहिए।
हम्म। जी।
दूसरा ये कि अपने दोनों स्मॉल फिंगर में बीच वाले जॉइंट पर चारों तरफ आप ग्रीन कलर से कलर करके रखें। दोनों स्मॉल फिंगर पे बीच वाले जॉइंट पे पूरा सर्कल बना दें ग्रीन कलर से, आप देखेंगे कि धीरे धीरे एकदम से ठीक हो जाएगा एक्जिमा।
ओके, नेक्स्ट एसएमएस है मधु का गाजियाबाद से अगेन, इनके गॉल ब्लैडर में स्टोन है, तो क्या कौन से प्रेशर पॉइंट्स हो सकते हैं?
गॉल ब्लैडर स्टोन के लिए लेफ्ट हैंड में इंडेक्स फिंगर में आपको लाइट ब्लू कलर से ऊपर वाले जॉइंट पे एक लाइट ब्लू कलर कॉर्नर पे और येलो कलर इस कॉर्नर पे, फिर उसके बाद ऑरेंज कलर से पीछे की तरफ दो ऑरेंज डॉट, तो दो ऑरेंज डॉट हो गया, एक साइड में इधर मिडिल फिंगर की तरफ लाइट ब्लू और इस तरफ येलो।
हम्म।
ये अगर आप रेगुलर लगाते रहेंगे तो गॉल ब्लैडर का स्टोन वहीं पे धीरे धीरे गल जाता है।
स्टमक के एरिया में स्ट्रेच मार्क्स हैं, नाम इन्होंने नहीं दिया है, क्या कर सकती हैं?
स्टमक एरिया का स्ट्रेच मार्क अक्सर हो जाता है फीमेल में, खास करके आफ्टर डिलीवरी।
हम्म, जी।
एक बार पेट फूलता है, फिर उसके बाद जब अपनी जगह पे वापस आता है स्ट्रेच मार्क बन जाते हैं।
जी।
उसके लिए जो ये तीसरी उंगली है, अंगूठा, ये तीसरी उंगली, इस पे आप अंदर की तरफ इधर रेड कलर से कलर करके रखें यहाँ पर। ये अगर आप रेगुलर करके रखते हैं तो दो तीन महीने लगते हैं, आप लगा करके देखेंगे सारे स्ट्रेच मार्क चले जाएंगे।
हम्म, अनु शर्मा जानना चाहती हैं टू गेन वेट, वजन बढ़ाने के लिए क्या कर सकती हैं? साथ साथ मस्कुलर पेन रहता है नेक में भी और कंधों में भी, तो क्या कर सकती हैं इसके लिए?
वज़न बढ़ाने के लिए बेस्ट वे है कि आप अपने स्मॉल फिंगर पे, दोनों स्मॉल फिंगर के बीच वाले जॉइंट पे, एक दिन जैसे ग्रीन कलर अभी मैंने बताया था, एक दिन ग्रीन कलर लगा लें और दूसरे दिन येलो कलर लगा लें चारों तरफ।
हम्म। हम्म।
ऐसा ऑल्टरनेट आप करते रहेंगे तो धीरे धीरे आपका डाइजेशन प्रॉपर हो जाएगा, इंटेस्टाइन का एब्जॉर्प्शन प्रॉपर हो जाएगा और आप वेट गेन कर लेंगे।
हम्म, हम्म। ओके, साथ साथ इनको मस्कुलर पेन रहता है नेक में और शोल्डर में।
नेक और शोल्डर के मस्कुलर पेन के लिए लेफ्ट हैंड के रिंग फिंगर के ऊपर वाले जॉइंट को अगर आप अच्छे से प्रेशर दें या लाइट ब्लू कलर से, लाइट ब्लू कलर चारों तरफ लगा करके रखें। उसके अलावा लाइट ब्लू कलर के अलावा भी आप दिन में दो तीन बार प्रेशर देंगे तो गर्दन का और जो कंधों में दर्द उतर के आता है, गर्दन से ही आता है, वो ठीक हो जाएगा।
हम्म, हम्म। मुक्ता जानना चाहती हैं आर्थराइटिस के लिए क्या कर सकती हैं?
अर्थराइटिस के लिए आपको ध्यान से देखना होगा कि आप इंडेक्स फिंगर में और मिडिल फिंगर में दोनों में ये ट्रीटमेंट होगा। ब्राउन कलर ले लें और इस तरीके से छः ब्राउन डॉट लगा लें।
ये नाखून के साइड है और उसके बाद येलो कलर से सामने के जॉइंट पर इंडेक्स फिंगर में ये तीन येलो डॉट यहाँ पर होगा। मिडिल फिंगर में थोड़ा डिफरेंस है, कॉर्नर में रिंग फिंगर की तरफ एक येलो डॉट यहाँ पर होगा और ये दो येलो डॉट ऊपर की तरफ लगेंगे। तो सिर्फ इतना अगर आप करके रखते हैं, ये छः ब्राउन कलर, तीन इस जॉइंट पर येलो और दो यहाँ पर येलो है और एक यहाँ येलो, इस तरीके से आप लगा करके रखिए रेगुलर, आप देखेंगे अर्थराइटिस कैसा भी हो वो ठीक हो जाता है।
डॉक्टर अजय, आप यहाँ पर आए, आपने बताया कि कौन से प्रेशर पॉइंट्स के जरिए माइग्रेन की समस्या से बाहर निकला जाता है, इसके लिए आपका शुक्रिया।
Thank you very much. नमस्कार दर्शकों।